नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, हिंदू धर्म में चौथी तिथि का पर्व बहुत ही खास समझा जाता है, क्योंकि दोस्तों तिथि ये हमारे पितरों को समर्पित होता है। तो पंचायन के अनुसार हर माह के कृष्ण पक्ष का दिन आखिरी दिन कहलाता है। विष्णु के अनुसार कृष्ण पक्ष की चौथी तिथि के बाद चंद्रमा सूर्यमंडल में प्रवेश होता है और इसलिए ये तिथि अमावस्या कहलाती है। ये शनि देव की जन्मतिथि भी होता है। तो दोस्तों, इस दिन स्नान दान पितरों की नियमित तर्पण करने से जीवन में खुशी का आगमन होता है। इस साल अमावस्या की तिथि को लेकर के लोगों में संशय बनी हुई है, तो आइए जानते हैं अमावस्या की सही तारीख, स्नान एवं दान करने का शुभ मुहूर्त। दोस्तों, 17 या फिर 18 जून की बात करें तो यह तारीख बहुत ही खास होता है। ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि दोस्तों देवताओं से भी उच्च स्थान पितरों का होता है और अमावस्या तिथि पितरों को समर्पित होता है। तो पंचांग 17 जून 2023 को सुबह नौ बजकर के तेरह मिनट में अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगा, जो कि अगले दिन 18 जून 2023 को सुबह दस बजकर के आठ मिनट में समाप्त होगा। दोस्तों, इस तिथि पर सूर्योदय से पूर्व स्नान करने की परंपरा होती है, तो ऐसे में 18 जून को स्नान किया जाएगा। वहीं शास्त्रों के अनुसार अमावस्या का संबंध चंद्रमा तथा सूर्य देव से भी है। दोस्तों, इस तिथि पर सूर्य और चंद्र एक साथ एक में स्थिति में होते हैं। ये संयोग 18 जून को मिल रहा है। तो दोस्तों, इस दिन सूर्य चंद्रमा मिथुन राशि में होंगे। मिथुन राशि के लिए ये दिन बहुत ही शुभ होंगे। तो स्नान करने का शुभ मुहूर्त भी जान लीजिए। तो सुबह चार बजकर के तीन मिनट से चार बजकर के तैंतालीस मिनट तक 18 जून को जो है आप स्नान कर सकते हैं। अब जो मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर के चौवन मिनट से दोपहर बारह बजकर के पचास मिनट तक रहेंगे। अब इस वीडियो में जानते हैं अमावस्या पर ये काम आपको करना है और कुछ ऐसे काम है जिसे करना है जिससे आपके जीवन में भाग्य उदय होगा। दोस्तों, ये जो वीडियो बता रहा हूँ ना, ये जानकारी आगे चल कर के आपको बहुत काम आएंगे। लाखों करोड़ों रुपए खर्च करेंगे फिर भी इस तरह की कोई भी जानकारी आपको नहीं बताएंगे। दोस्तों, तो देखिए, शास्त्र में अवश्य को रिक्ता तिथि कहा जाता है। ध्यान से सुनिए, अमावस्या को रिक्ता तिथि कहा जाता है, यानी इस तिथि में किए गए काम का फल नहीं मिलता। दोस्तों, ये दिन पितृ को समर्पित होता, क्योंकि पितृ को पितृदेव कहा जाता है। देवताओं से भी उच्च स्थान पितृ का होता है। अगर मान के चलिए, सोच के भी चलिए, अगर आपके पितृ नहीं होते तो आप थोड़े होते हैं। तो दोस्तों, पितृ का स्थान देवताओं से उत्तम होता है। तो ऐसे में कोई भी शुभ काम जो है को नहीं करना चाहिए। अमावस्या के दिन महत्वपूर्ण चीजों की खरीदी, बिक्री, गृह प्रवेश, मुंडन, मांगलिक कार्य करने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे अशुभ परिणाम मिलते हैं। क्या करें?
तो दोस्तों, अमावस्या तिथि पर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने का विधान है। इस दिन पितृगण वायु रूप में सूर्यास्त तक घर के दरवाजे पर रहते हैं। इस दिन पितृगण वायु के रूप में सूर्यास्त तक घर के दरवाजे पर रहते हैं और अपने परिजनों से तर्पण और श्राद्ध की इच्छा है, इसलिए इस दिन पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए, तर्पण करना चाहिए, घर में ब्राह्मणों को बुलाकर के भोजन करा करके यथाशक्ति दान देना चाहिए। पितृ पूजा से आयु में वृद्धि होती है और परिवार में सुख और स्मृति बढ़ती है। इसलिए मैं वीडियो के पहले भी बताया हूं कि देवताओं से भी उच्च स्थान पितरों का होता है। अब इस वीडियो में मैं आप लोगों को गुप्त जानकारी बता रहा हूं, अवश्य को लेकर के जो जानकारी आपके भाग्य उदय करेंगे। इससे पहले अभी दोस्तों से निवेदन करना चाहूंगा, इस वीडियो को एक बार अपने फायदे के लिए पूरा जरूर देखना। दोस्तों, Garud Dharmarth एक यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है। आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे व्यूअर्स नहीं, आप सब हमारे परिवार के किस्से हैं। अगर आपके कोई कष्ट जीवन में चले, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल ही पूछे, हम उसका ज्योतिष उपाय बताएंगे, जो उपाय को करके आप उन कष्टों से छुटकारा पा सकते हैं। एक ही मकसद है, हम ज्यादा से ज्यादा प्रयास करते हैं कि लोगों का भला हो, लोगों का कल्याण हो और हम सही जानकारी बताते हैं। दोस्तों, हमारे वीडियो में बताएंगे उपाय हंड्रेड परसेंट काम करते हैं। तो अमावस्या तिथि पर क्या करें? तो अमावस्या के दिन भूखे प्राणियों को भोजन कराने का विशेष महत्व होता है। कोई भूखे प्राणी आपके घर में आ जाएं या फिर अगर आपको लगता है कि फलाना व्यक्ति या फिर आसपास में कोई ऐसे पागलपन लिए घूम रहे हैं, आप भोजन करा सकते हैं। अगर आप उन्हें भोजन कराते हैं तो आपके पितृ ग्रंथ तृप्त होंगे, भगवान नारायण भी तृप्ता होते हैं। और इसी के साथ का जो महीना है ये भगवान शिव का भी महीना होता है, पार्वती जी का महीना होता है। अमावस्या के दिन सुबह स्नान आदि करने के बाद आटे की गोली बना ले, चाहे जो भी समय आपको दिन पड़े आटे की गोली बना ले और गोली बनाते समय भगवान का नाम लेते रहे, जो आपकी इस टाइम उसके नाम लेते रहे। इसके बाद जो तालाब है वहां पे जाइए और आटे की गोली मछली को शाम के समय में आपको जाना है और शाम के समय में जाने के बाद आप जो है मछली को आटे का जो आपने की गोलियां बनाए वो खिला सकते हैं। आप चाहे तो दोपहर में भी जब भी आपको टाइम मिलाकर के खिला सकते हैं। तो इस उपाय से आप जीवन की अनेक परेशानी का अंत हो जाता है। दोस्तों, इस दिन काली चींटी को शक्कर मिला हुआ आटा खिलाना चाहिए। आवश्यक दिन काली चींटी को शक्कर मिला हुआ आटा।
खिलाना चाहिए। अब अगर शक्कर मिला आटा खिलाते हैं तो आपको क्या फायदा मिलता है? तो दोस्तों, ऐसा समझा जाता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके पाप कर्मों का क्षय होता है, पुण्य कर्म का उदय होता है। पुण्य कर्म अगर आपके पुण्य कर्मा बढ़ते हैं तो आपके मनोवांछित इच्छा की भी पूर्ति होती है। आप ये उपाय करते हैं तो आपके मनोवांछित इच्छा की भी पूर्ति होती है। इस दिन काल दोष निवारण हेतु अगर किसी को कालसर्प दोष लगे, कालसर्प दोष के कुछ लक्षण बता देता हूं जिन्हें कालसर्प दोष लगा होता है उनके जीवन में, जैसे कि दोस्तों उन्हें सांप काट लेते हैं कालसर्प दोष लगने से, या फिर सपने में सर्प नजर आते हैं, सपने में पितृ नजर आते हैं व सपने में भूत नजर आते हैं। यहाँ तक कि एक्सीडेंट और नाना तरह की कलाक्लेश एवं परेशानी उनके जीवन में आने लगती है। ये कालसर्प दोष के लक्षण हैं। तो इससे छुटकारा पाने के लिए काल्प कालसर्प दोष निवारण पाने के लिए चांदी से निर्मित नागनागिन की पूजा करें। सफेद पुष्पक साथ इसे बहते हुए जल में प्रवाहित करें। कालसर्प दोष से तत्काल राहत मिलेंगे। मैं सभी लोगों को कहना चाहूंगा, कालसर्प दोष एक ऐसा दोष होता है जो कि व्यक्ति के जीवन को ही बर्बाद कर सकते हैं। तो आवश्यक दिन ये उपाय करने से कैसा भी आपके जीवन में चाहे कैसा भी दोष हो, अगर आप उपाय कर लेते हैं तो सारे दोष समाप्त हो जाते हैं। जितने भी दोष हैं राहु से उत्पन्न होता है, और जो ये हम आप लोगों को बता रहे हैं कालसर्प दोष ये राहु से ही निर्मित होता है। तो निर्मित नागनागिन की पूजा करके जल में प्रवाहित करते हैं तो भयंकर से भयंकर आपके जीवन में कैसा भी दोष लगा हुआ दोष समाप्त हो जाते हैं। बेरोजगार व्यक्ति अगर अवश्य की रात करते हैं तो निश्चित रूप से उसे रोजगार की प्राप्ति होता है। इसलिए आपको एक नींबू साफ लेना है और सुबह ही आपको अपने घर के मंदिर में इसे रख देना है और रात के समय से सात बार बेरोजगार व्यक्ति की सिर से उतारना है और चार इसे बराबर भागों में काट लेना है। फिर इसे चौराहे पर जाकर के चारों दिशाओं इस उपाय से बेरोजगार व्यक्ति को लाभ मिलते हैं। परंतु जब भी आप इसे काट कर के ये क्रिया करके आए तो आपको अपने हाथ पैर धो लेने, इसके बाद ही घर में प्रवेश करना है। दोस्तों, शाम के समय घर के ईशान कोण में आवश्यक दिन शाम के समय घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक लगाते हैं। बत्ती में रुई के स्थान पर लाल रंग के धागे का उपयोग करते हैं, साथ ही दिए में थोड़ी सी केसर डाल देते हैं तो ये माता लक्ष्मी इससे आपके प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि आवश्यक तिथि पूर्णिमा तिथि और में माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती हैं। आप माने या ना माने, हम सब जो हैं आपने जरूर देखा होगा, हम सब जो दोस्तों दीपावली के दिन पूजा करते हैं, दीपावली में अमावस्या के दिन ही होते हैं, दिवाली के दिन होता है वो भी अमावस्या होता है। तो अमावस्या के दिन, पूर्णिमा दिन और एकादशी के दिन माता लक्ष्मी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में आती है। जो मनुष्य इस दिन अपने घर के पट को खोल करके रखते हैं। माता लक्ष्मी के आगमन के लिए घर के मुख्य द्वार पर दीपक जला करके रखती है तो ऐसे घर में माता लक्ष्मी बिना प्रवेश कर जाती है। ऐसे घर को धन दौलत से समृद्धि भर देती है। तो ज्यादा से ज्यादा प्रयास करना दोस्तों, अमिश तिथि के दिन अपने घर के दरवाजे को बंद मत करना। अमाशा वाली रात को पांच लाल फूल उपाय बता रहा हूँ, ध्यान से सुने तो कि रात को पांच लाल फूल और पांच जलते हुए दिए बहती नदी के पानी में छोड़ना है। पांच लाल फूल और पांच जलते हुए दिए बहती नदी के पानी में छोड़ना है। तो इस उपाय से इस उपाय को अगर आप करते हैं तो इसे धन का लाभ होता है, धन लाभ मिलने के प्रबल योग बनते हैं। इस उपाय से हमारे बहुत सारे लोगों को लाभ मिल चुके हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को क्या बताना चाहूंगा, इस उपाय से हमने ऐसे व्यक्ति को देखे हैं जिन्हें एक रोजी रोटी नसीब नहीं हो पाता था, केवल पांच ये उपाय किए और आज वो करोड़ों के मालिक बने हुए हैं। पहले स्वयं के ही कहा जाए तो दोस्तों याचक थे और आज खुद दाता बन चुके हैं। तो उपाय ऐसा होता है, देखिए हम टोने टोटके को क्या बोलते हैं। टोने टोटके वह सरल क्रिया है जो कि कम समय में आपको अत्यधिक लाभ देता है। तो अगर पांच लाल फूल और पांच जलते हुए दिए बहती नदी में प्रवाहित करते हैं, कौन सी स्थान पे प्रवाहित करते नदी भी थोड़ा सा जान लीजिए। आपके घरों के आसपास में जो नदी जिसमें जल की धारा बह रही हो और दो नदी के धार, अर्थात दोस्तों नदी एक ही होना चाहिए परंतु उनके दो धार आपस में मिल रहे हो, ये फिर अगर दो नदी की धार आपस में मिले तो बहुत ही सुंदर है। इस जगह पे आपको लाल फूल और पांच जलते हुए दिए को प्रवाहित करने बहुत ही ज्यादा आपको मिलेंगे। दोस्तों दो उपाय और बता रहा हूं, ये भी ध्यान से सुन लीजिए। इसके बाद मैं वीडियो समाप्त करूंगा। तो अवसर की रात री अगर आप कुत्ते को तेल में चिपली रोटी खिलाते हैं और उसी समय वह यह रोटी खा लेता है तो इस उपाय से सभी दुश्मन उसी समय शांत हो जाता है। दोस्तों आपको कैसा भी भूत प्रेत इत्यादि बाधा सता रहे होते हैं, यह उपाय करने से वह बाधा भी तत्काल शांत हो जाती है, क्योंकि काले कुत्ते को भैरव का स्वरूप समझा जाता है, भगवान शनि का इसे जो है वाहन समझा जाता है। जो काले कुत्ते हैं इसे पितरों का भी स्वरूप समझा जाता है। इसे पितृदोष, काल दोष, नाना तरह के जीवन के आपके दोष समाप्त हो जाते हैं। आप कोई उपाय करें या ना करें, अगर आपको टाइम मिले तो आवश्यक दिन काले कुत्ते को घी में चुपड़ा हुआ रोटी जरूर खिलाना। अंतिम उपाय दोस्तों, इस दिन शराब आदि नशे से भी दूर रहना चाहिए आपको। इसे अगर आप शराब सेवन करते हैं तो शरीर आपके शरीर पर तो बुरा असर ही ही होगा। भविष्य में आपको दोस्तों नाना तरह के पितृ संबंधित रोग हो जाते हैं आवश्यक दिन, इसलिए व्यक्ति को शराब नहीं पीना चाहिए। तो इस वीडियो में लोगों को उपाय बता दिया हूँ, जो उपाय आपको बंद पड़े वो उपाय जरूर करना, आपको लाभ मिलेंगे। और ज्यादा उपाय नहीं कर सकते तो हमने बहुत सारे उपाय।
बताएं उनमें से एक उपाय करके देख लीजिए, आप आजमा करके देखिए दोस्तों, आपकी देखना दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति होगा। आपको परिवर्तन होते हुए देखेंगे। Garud Dharmarth चैनल में वही जानकारी बताई जाती है जो जानकारी सरल हो, आसान हो, जिसे साधारण व्यक्ति भी कर सकेंगे और उन्हें लाभ मिले। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।